नमस्कार दोस्तों, stay home stay safe. आज के टाइम में हर किसी को एडवाइस किया जा रहा है कि आप अपने घर के अंदर ही रहिए अगर आप वायरस से बचना चाहते हैं तो। लेकिन कभी आपने अपने घर के अंदर मौजूद वायरस के बारे में सोचकर देखा है? मैं बात कर रहा हूं घर के अंदर मौजूद pollution की। हम जब भी Air Pollution की बात करते हैं, हम घर के बाहर देखते हैं pollution को, शहर में कितनी pollution है। लेकिन क्या आप जानते हैं आपके घर के अंदर भी ढेरों सोर्सेज हैं Air Pollution के, जिससे कि आपकी हेल्थ पर एक बुरा असर पड़ रहा है और आपकी immunity इफेक्ट हो रही है। मुझे लगता है ये बहुत ही सही टाइम होगा Indoor Air Pollution के बारे में बात करने के लिए। क्या अलग-अलग सोर्सेज हैं Indoor Air Pollution के और कैसे आप अपनी हेल्थ की सुरक्षा कर सकते हैं उन सब से फाइट करके। आइए जानते हैं ये सारी चीजें आज के इस वीडियो में। 2019 की एक यूएस बेस्ड रिपोर्ट ने बताया था कि साल में 6 लाख से ज्यादा इंडियंस मारे गए Indoor Air Pollution की वजह से। इस टाइप की pollution से हुए डिजीजेस रेस्पिरेटरी होते हैं, पल्मोनरी डिजीजेस, स्ट्रोक हो सकता है, लंग कैंसर हो सकता है, आपको अस्थमा हो सकता है, वही सारी चीजें अक्सर जो आउटडोर Air Pollution से होती है। लेकिन अच्छी खबर यह है, आप बाहर की pollution को तो कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन आपके अपने घर के अंदर मौजूद जो pollution है उसे काफी हद तक बड़ी आसानी से सिंपल स्टेप्स में कंट्रोल किया जा सकता है। तो आइए जानते हैं क्या सोर्सेज हैं और कैसे उन्हें कंट्रोल किया जा सकता है। सबसे पहले और सबसे बड़े सोर्स की आपको शायद चिंता करने की जरूरत नहीं, क्योंकि आप में से ज्यादातर लोग शहरों में रहते हैं जहां पर एलपीजी सिलेंडर्स का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन india में 60% लोग, स्पेशली गांव में रहने वाले लोग, अक्सर आज के दिन भी कुकिंग करते वक्त वुड, चारकोल और काव डंग जैसे फ्यूल्स का इस्तेमाल करते हैं। इन कुकिंग फ्यूल्स से इनकम्प्लीट कंबशन होती है, जिससे कि पीएम 2.5 रिलीज होती है, जो बहुत ही हानिकारक है लंग्स के लिए। थैंकफुली पिछले कुछ सालों में उज्ज्वला स्कीम की वजह से एलपीजी सिलेंडर का इस्तेमाल बढ़ा है पूरे देश में, जिससे कि इस सोर्स से आने वाला Indoor pollution तो कम से कम कम हुआ है। लेकिन अभी भी आप किसी को जानते हैं जो इन कुकिंग फ्यूल्स का इस्तेमाल कर रहे हैं तो प्लीज एडवाइस कीजिए कि वो ना करें। दूसरा सोर्स ऐसा है जो कि आप शहरों में रहने वाले लोगों के किचन्स में बहुत मिलेगा, जो कि है एक नॉन स्टिक पैन जिसपे टेफ्लॉन की कोटिंग हो। अब जनरली कहें तो टेफ्लॉन सेफ होता है, लेकिन जब 300 डिग्री से ज्यादा इसे हीटअप किया जाता है तो ये ब्रेकडाउन कर जाता है टेफ्लॉन कंपाउंड और हार्मफुल केमिकल गैसेस इससे रिलीज होती हैं। इसे अवॉइड करना ज्यादा मुश्किल नहीं है। अगर आपके पास एक टेफ्लॉन पैन है तो इसे कभी भी प्री हीट मत करिए जब पैन खाली हो। कभी भी इसमें एक्सट्रीम हाई हीट पर खाना मत पकाइए, और नहीं तो आप इसका ऑल्टरनेटिव देखना चाहते हैं तो सेरेमिक पैन्स भी होते हैं जो टेफ्लॉन से नहीं बने होते। तीसरा सोर्स है Indoor Air Pollution का आपके वैक्यूम क्लीनर्स। किसने सोचा था वही मशीनें जिनको आप इस्तेमाल करते हैं घर में सफाई करने के लिए, वो एक्चुअली में और गंदगी फैलाती हैं घर के अंदर। बहुत से वैक्यूम क्लीनर्स, स्पेशली जो पुराने वैक्यूम क्लीनर्स हैं, वो जमीन पे मौजूद डर्ट, डस्ट और बैक्टीरिया को अंदर सक इन करते हैं और पीछे से बाहर हवा में छोड़ देते हैं। ये चीज ऑस्ट्रेलियन रिसर्चर्स ने डिस्कवर करी थी 2012 में कि कुछ वैक्यूम्स एक्चुअली चीजों को बेहतर बनाने की जगह और गंदगी ही फैलाते हैं, और सेम लॉजिक एप्लीकेबल है झाड़ू के लिए भी।
अक्सर जब झाड़ू लगाया जाता है उससे जो डस्ट जमीन पर मौजूद होता है वो हवा में आ जाता है, जो कि लोगों के रेस्पिरेटरी सिस्टम्स में जा सकता है। इस चीज को अवॉइड करने के लिए एक सिंपल सोल्यूशन है दोस्तों कि आप लेटेस्ट वैक्यूम क्लीनर्स का इस्तेमाल कीजिए जो high efficiency particulate air filters के साथ आते हैं, हेपा फिल्टर्स। जब भी आप वैक्यूम खरीदेंगे तो देखना कि उसमें हेपा फिल्टर लगा है या नहीं लगा। ये फिल्टर्स अपेरेंटली 99.9% डर्ट, डस्ट और बैक्टीरिया को कैप्चर करके रखते हैं। चौथा सोर्स है आपके पर्सनल केयर प्रोडक्ट्स में मौजूद केमिकल्स। वो air fresheners, perfumes, baby lotions और ये आर्टिफिशियली सेंटेड कैंडल्स जिनमें सिंथेटिक फ्रेग्रेंसेस डली हैं। ये सिंथेटिक फ्रेग्रेंसेस बड़ी हार्मफुल होती हैं, इनमें पेट्रोकेमिकल्स मौजूद होते हैं। बेंजीन डेरिवेटिव्स, एल्डिहाइड्स जिनसे कि कैंसर, बर्थ डिफेक्ट्स और नर्वस डिसऑर्डर्स होते हैं। सॉल्यूशन बड़ा सिंपल है, ऐसे पर्सनल केयर प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल कीजिए जिनमें कोई सिंथेटिक फ्रेग्रेंस नहीं डली। अपने टॉपिक पर वापस आए तो अगला सोर्स है Indoor Air Pollution का पेंट्स, आपकी दीवारों पर लगने वाला पेंट। सही सुना आपने, जब ये पेंट अक्सर वेट होते हैं, कई पेंट्स में वीओसीज होते हैं जो कि बहुत हार्मफुल होते हैं आपके लिए। इनसे आपको रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, सरदर्द हो सकता है, नौशिया हो सकता है और सेंट्रल नर्वस सिस्टम भी आपका इनसे अफेक्ट हो सकता है। एक बार फिर से सॉल्यूशन बड़ा ही सिंपल है, उन पेंट कंपनीज को इस्तेमाल कीजिए जिनमें वीओसीज नहीं होते या बहुत कम वीओसीज होते हैं। और आज के जमाने में, आज के टाइम में ऐसी बहुत सारी पेंट कंपनीज मिल जाएंगी जो पेंट्स देती हैं जिनमें वीओसीज नहीं है। दूसरा यह है कि इंश्योर कीजिए जब भी आपने घर में नया नया पेंट करवाया है, दीवारों पर खिड़कियों को खुला रखें जब तक वो पेंट सूखता नहीं है, और पेंट की जो भी कैंस होते हैं उन्हें टाइटली क्लोज रखें ताकि वहां से कोई केमिकल्स लीक ना हो। अगला source of indoor air pollution ऐसा है दोस्तों जो बहुत कॉमन है और जिसे अनफॉर्चुनेटली अवॉइड करना इतना आसान नहीं है। मस्कीटो कॉइल्स, कैंडल्स और अगरबत्तियां। सही सुना आपने दोस्तों, कुछ ऐसी चीजें जो आम जिंदगी में बहुत इस्तेमाल करी जाती हैं, स्पेशली कैंडल्स और अगरबत्तियां। स्कूल में आपने कंबशन के बारे में तो पढ़ा ही होगा दोस्तों, पांच मेन टाइप की कंबशन होती हैं। पहले दो पर फोकस करो, इनकम्प्लीट कंबशन और कंप्लीट कंबशन। इनकम्प्लीट कंबशन में पूरी तरह से कंबशन का प्रोसेस नहीं होता, यानी अनबर्न्ड सूट पार्टिकल्स रिलीज होते हैं। ऐसी कंबशन जहां पर फ्लेम येलो कलर की होती है, जो कैंडल में होती है, अगरबत्तियों में होती है, और जो ब्लू फ्लेम होती है वो कंप्लीट कंबशन की होती है जो ज्यादा प्योर होती है। वहां पर अनबर्न्ड सूट पार्टिकल्स रिलीज नहीं होते, हार्मफुल गैसेस रिलीज कम होती हैं। सिंपल सा लॉजिक है दोस्तों, जहां जहां पर इनकम्प्लीट कंबशन होगी वहां वहां पर हार्मफुल गैसेस रिलीज होंगी जो कि आपकी हेल्थ के लिए बहुत खतरनाक है। ये ना सिर्फ कैंडल्स और अगरबत्तियां हैं, बल्कि हुक्का ले लो, सिगरेट स्मोक ले लो, जहां जहां पर आपको ये कंबशन होती हुई दिख रही है। ऑब्वियसली सिगरेट और हुक्का जैसी चीजों में और भी हार्मफुल केमिकल्स होते हैं जो और भी ज्यादा खतरनाक होते हैं आपकी हेल्थ के लिए। वैसे दोस्तों सिगरेट स्मोकिंग से ना सिर्फ जो इंसान स्मोकिंग करता है उसकी खुद की हेल्थ पर असर पड़ता है, बल्कि अगर वो किसी इंडोर स्पेस में करेगा तो उस घर में मौजूद सारे लोगों की हेल्थ पर उससे असर पड़ेगा, क्योंकि सिगरेट से निकलने वाला धुआं पूरे घर में जाकर फैलता है, इसे सेकंड हैंड स्मोकिंग कहते हैं। शायद आपने ऑलरेडी सुना हो इसके बारे में, लेकिन क्या आप जानते हैं दोस्तों, सेकंड हैंड स्मोकिंग के बाद एक थर्ड हैंड स्मोकिंग नाम की भी चीज होती है। जब कोई इंसान सिगरेट पीता है, उससे निकलने वाला ऐश फर्नीचर पर गिरता है, ये ऐश कई दिनों तक वहां पर ठहर सकता है और हार्मफुल गैसेस रिलीज कर सकता है। ये थर्ड हैंड स्मोकिंग उतनी ही हार्मफुल होती है जितनी सेकंड हैंड स्मोकिंग होती है कई रिसर्च के अकॉर्डिंग। बाकी मैंने मस्कीटो कॉइल्स की बात करी थी, वो भी पर्टिकुलेट मैटर रिलीज करते हैं। यहां पर सॉल्यूशन यही है कि ये जो चीजें हैं मस्कीटो कॉइल, कैंडल्स और अगरबत्तियां, इन्हें जितना हो सके उतना अवॉइड करो यूज करना। और जब इन्हें यूज करना भी है तो घर में खिड़कियां खोल दो, प्रॉपर Ventilation रखो ताकि हवा क्रॉस होती रहे और जहां जो इनसे धुआं निकलता है वो हवा के साथ फिल्टर आउट होता रहे। वैसे हम यहां Ventilation की बात कर रहे हैं तो एक चीज जरूर अपने दिमाग में बिठा लीजिए दोस्तों कि Ventilation एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हथियार है, ना सिर्फ Indoor Air Pollution के खिलाफ लड़ने के लिए बल्कि Coronavirus के खिलाफ लड़ने के लिए भी। कई रिसर्च पेपर्स ने बताया है कि अगर आप अपने घर को वेल वेंटिलेटेड रखते हैं, खिड़कियां खोलकर रखते हैं, रेगुलरली दरवाजे खोलते हैं ताकि हवा क्रॉस हो पाए, इससे Coronavirus की फैलने की मात्रा काफी हद तक कम हो सकती है आपके घर के अंदर। आपके खुद के Coronavirus से इंफेक्ट होने के चांसेस इससे काफी हद तक कम हो सकते हैं। कई रिसर्च पेपर्स ने बताया है कि जो Coronavirus फैलता है, लोगों को इंफेक्ट करता है, वो ज्यादातर केसेस में इंडोर्स ही होते हुए दिखा है, बाहर इंफेक्शन कम होता है इसका। Ventilation के बाद एक और इंपॉर्टेंट हथियार है सनलाइट। शायद आप जानकर ये हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि डायरेक्ट सनलाइट Coronavirus को मार देती है, ह्यूमन बॉडी के अंदर नहीं, सरफेसेस पर और हवा में जब डायरेक्ट सनलाइट पड़ती है। साइंटिस्ट ने पहले भी ये अज्यूम किया था, लेकिन लेटेस्ट रिसर्च ने बताया है कि ये इंटेंसिटी Coronavirus को मारने की जो डायरेक्ट सनलाइट की होती है, ये आठ टाइम्स ज्यादा इंटेंस है जितना साइंटिस्ट ने पहले सोचा था उससे। तो अपने खिड़की दरवाजे खोलकर धूप को भी अंदर आने दीजिए, आपके फर्नीचर आपके फर्श पर पड़ेगी जो कि कीटाणु को मारेगी और वायरसेस को मारेगी। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपने इस वीडियो से काफी इंपॉर्टेंट नई चीजें सीखी होंगी। इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि आपके फ्रेंड्स और फैमिलीज भी ये चीजें जान पाएं और अपनी हेल्थ की सुरक्षा कर पाएं और सही मायनों में Stay home stay safe रह पाएं। मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद।